Hello and welcome friends, मैं हूं आकाश और आप देख रहे हो Learnex, जहां आप सीखते हो English through Hindi. Welcome to one more English lesson. आज का लेसन आपको बहुत काम आएगा अगर आप English conversation यानी कि बातचीत में अटकते हो। मुझे एक बात बताइए, बातचीत करने के लिए हमें किस चीज़ की ज़रूरत होती है? सबसे पहला होता है वर्ड्स, सेकंड होते हैं फ्रेजेस। इसका मतलब वर्ड्स से हम फ्रेजेस बनाते हैं। पर कई कबार ऐसा होता है कि हमें वर्ड्स नहीं मिलते और हम सेंटेंसेस नहीं बना पाते, राइट? सही कहा ना मैंने? तो दोस्तों, आज के इस लेसन में हम सीखेंगे कुछ शॉर्ट इंग्लिश फ्रेजेस जो आपको बातचीत करने में या English fluently बात करने में बहुत काम आएंगे। तो चलिए करते हैं लेसन की शुरुआत। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि आप मेरा एक भी वीडियो मिस ना करें। तो आज हम सीखेंगे 50 daily use short English phrases, ऐसे फ्रेजेस जो याद करने में आसान हो और तुरंत हम अपनी कॉन्वर्सेशन में यूज कर सकते हो। तो चलिए देखते हैं हमारा सबसे पहला फ्रेज कौन सा है, अकंपनी मी। इसकी Pronunciation है अकंपनी मी, इसका मतलब मेरे साथ चलो। सबसे पहला सेंटेंस है मेरे साथ दुकान पर चलो, accompany me to the shop. मेरे साथ डॉक्टर के पास चलो, accompany me to the doctors. अगर आप ध्यान दो तो मैंने यहां पर कहा डॉक्टर्स और डॉक्टर नहीं कहा। जब भी आपको कहना कि मेरे साथ डॉक्टर के क्लिनिक पर चलो तो आप डॉक्टर्स क्लिनिक को एक वर्ड में कंबाइन कर सकते हो, वो है doctors. Accompany me to the doctors. Next है मेरे साथ मॉल चलो, accompany me to the mall. आप मेरे साथ क्यों नहीं चलते? Why don't you accompany me? Why don't you accompany me? ये एक सवाल है। तो देखिए आपने अकंपनी मी को यूज कर कर कितने सारे english sentences बना लिए। तो अब बारी आपकी है, आप कमेंट्स में लिखिए अकंपनी को यूज कर कर एक english sentence. और हम बढ़ते हैं हमारे शॉर्ट फ्रेज नंबर 2 की तरफ, जो है ऑलवेज। इनफैक्ट ये एक वर्ड है ऑलवेज, इसका मतलब होता है हमेशा। सेंटेंसेस कैसे बनेंगे वो देखते हैं। अपनी गलतियों को मानो, ऑलवेज एक्सेप्ट योर मिस्टेक्स। इसकी Pronunciation है accept and not accept. Always accept your mistakes मतलब अपनी गलतियों को अपनाओ। हमेशा दूसरों की सराहना करो, ऑलवेज अप्रिशिएट अदर्स। इसकी भी Pronunciation है अप्रिशिएट, क्योंकि यहां पर ए पी पी है तो लोगों को लगता है अप्रिशिएट है। It is not appreciate, it is appreciate.
खुद पर विश्वास करो। Always believe in yourself, always believe in yourself. हमेशा दूसरों की राय लो या दूसरी राय लो, जिसका मतलब है always get a second opinion. यह अक्सर हम जब किसी की सर्जरी होने वाली होती है या डॉक्टर की एडवाइस लेनी होती है, तब हम देखते हैं कि एक डॉक्टर के बजाय दूसरे डॉक्टर को भी कंसल्ट करें, राइट? बढ़ते हमारे थर्ड शॉर्ट फ्रेज की तरफ जो है आस्क हिम या फिर हर टू, मतलब ask someone to do something, किसी को कोई चीज करने के लिए कहो। उससे मेरा लैपटॉप लाने के लिए कहो। Ask him to get my laptop. उसे पांच के बाद मुझे कॉल करने के लिए हो। आप किसी को कुछ करने के लिए कह रहे हो, क्या करने के लिए कह रहे हो? कॉल करने के लिए कह रहे हो। Ask her to call me after five. उसे समय पर दवाइयां लेने के लिए कहो। Ask him to take medicines on time. क्या आप उसे ब्रेड खरीदने के लिए कह सकते हो? एक सवाल है। Can you ask him to buy bread? Can you ask him to buy bread? और अगर इसी सवाल को आपको ज़्यादा पोलाइट बनाना है तो आप कैन की जगह कुड भी यूज कर सकते हो। Could you ask him to buy bread? बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्ट फ्रेज की तरफ जो है बी केयरफुल, यानी कि सावधान रहो। बी केयरफुल, सावधान रहो, नीचे ना गिरो। Be careful not to fall down. अपने शब्दों का ध्यान रखो। ये जब भी कोई अपशब्द बोल देते या अच्छी लैंग्वेज का यूज नहीं करते तब आप इस सेंटेंस को कह सकते हो be careful with your words, be careful with your words. ध्यान रहे तवा गर्म है, अक्सर मम्मी कहती है जब हम किचन में कोई चीज लेने जाते हैं। Be careful the pan is hot, be careful the pan is hot. क्या आप मेरा मोबाइल सावधानी से इस्तेमाल कर सकते हो या ध्यान से इस्तेमाल कर सकते हो? आपने अपना नया फोन किसी को दिया है तो आपकी जान तो ऊपर नीचे होनी ही है, तो आप कहोगे can you be careful with my mobile, it's new, can you be careful with my mobile. Be careful को यूज कर कर एक सेंटेंस आप कमेंट में जरूर लिखिए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्ट फ्रेज की तरफ जो है प्लीज चेक, चेक करो। कृपया देखिए कि गीजर बंद है क्या। Please check if the geyser is off. अक्सर होता है कि नहाने के बाद गीजर ऑफ करना भूल जाते हैं। Please check if the geyser is off. जरा देखो कोई दरवाजे पर है, दरवाजे की बेल बजी और आप कह रहे हो कि कोई, जरा देखो कोई दरवाजे पर है। इसे इंग्लिश में कहेंगे please check someone's at the door, please check someone's at the door. कृपया बैंक मैनेजर से पता करो। Please check this with the bank manager. आपको शायद आपके अकाउंट से रिलेटेड कोई क्वेरी है तो क्लर्क नहीं सॉल्व कर पा रहा है, वो कह रहा है please check with the bank manager. क्या तुम मेरा बिल चेक कर सकते हो? Can you please check my bill. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्ट फ्रेज की तरफ जो है call me when, call me when.
एक बार आने के बाद मुझे कॉल करो। Call me once you arrive. Free होकर मुझे कॉल करो। Call me when you are free. घर पहुंचते ही मुझे कॉल करो। ये जनरली पेरेंट्स हमें कहते हैं। Call me once you get home. जब सही मूड हो तब मुझे कॉल करो। ये जनरली बॉयफ्रेंड कहता है गर्लफ्रेंड से, या गर्लफ्रेंड कहती है बॉयफ्रेंड से। Call me when you are in a mood to talk. झगड़ा हो गया और अभी बातचीत नहीं हो रही है, तो बॉयफ्रेंड कहता है मुझे तब कॉल करना जब तुम्हारा मूड सही हो। Call me when you are in a mood to talk. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्ट फ्रेज की तरफ जो है कम। बहुत ही सिंपल वर्ड है कम, पर सेंटेंसेस कैसे बनेंगे? जल्द से जल्द घर आ जाओ। Come home as soon as possible. कुछ अच्छी खबर के साथ वापस आओ। Come back with some good news. दोस्तों कम बैक एक फ्रेजल वर्ब है। Come back with some good news. आप कम बैक तभी भी यूज कर सकते हो जब आप किसी को कहना चाहते हो कि कोई चीज रिपीट करो। Can you please come back, मैंने सुना नहीं। आज रात के खाने के लिए आओ। कम ओवर फॉर डिनर। जब भी आप किसी को इनवाइट करते हो तब आप इस फ्रेजल वर्ब का यूज करते हो, come over. Come over for dinner tonight और कम ओवर फॉर टी। जब मैं तुम्हें बुलाऊं तभी अंदर आना। Come inside only when I call you. Simple word है, पर देखिए डेली कॉन्वर्सेशन में कितने काम का है। तो आप एक काम कीजिए, आप कम बैक और कम ओवर को लेकर एक एक सेंटेंस कमेंट्स में लिखिए। और हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट फ्रेज की तरफ जो है कन्वे माय, मतलब मेरा कोई मैसेज आप दे दो या मेरे कोई रिगार्ड्स आप दे दो। अपने माता पिता को मेरा नमस्ते कहना या कहो। Convey my regards to your parents. आप रिगार्ड्स की जगह रिस्पेक्ट भी यूज कर सकते हो। Convey my respect to your parents. उनसे कहो मुझे माफ करें। Convey my apologies to them. इसकी Pronunciation है अपॉलजीज एंड नॉट अपोलोजीज, क्योंकि यहाँ पे ओ है तो काफी सारे लोगों को लगता है कि अपोलोजीज होगा, पर ये अपोलोजीज नहीं है, इट इज अपॉलजीज। राहुल को मेरी शुभकामनाएं कहो। Convey my best wishes to Rahul. क्या आप मेरा संदेश बॉस तक पहुंचा सकते हो? Can you convey my message to the boss. बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्ट फ्रेज की तरफ जो है डोंट बी। डोंट बी ये एक इंपेरेटिव सेंटेंस है। जब भी हमें किसी को एडवाइस देना है कि ये मत करो तब हम यूज करेंगे डोंट बी। किसी के साथ बदतमीजी ना करो। Don't be rude to anyone. अंग्रेजी बोलने में संकोच ना करो। Don't be shy to speak English. और सही बात है, अगर आप संकोच करोगे, शर्माओगे तो जिंदगी में कभी भी इंग्लिश नहीं बोल पाओगे।
मूर्ख मत बनो, समझदार बनो। Don't be silly, be sensible. समझदार को हम English में कहते हैं सेंसिबल। कंजूस मत बनो, उदार बनो, या आप डेफिनेटली दोस्तों को कह सकते हो। Don't be stingy, be generous. कंजूस का मतलब होता है स्टिंजी। कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। बच्चों की तरह व्यवहार ना करो। Don't behave like a child. अंधविश्वासों में विश्वास ना करो। Don't believe in superstitions. Next है, हर चीज जो दिखती है उस पर विश्वास मत करो। Don't believe everything you see. और सही बात है, सही एडवाइस है, हर चीज जो दिखती है उस पर विश्वास मत करो। अपनी गलतियों के लिए मुझे दोष मत दो। Don't blame me for your mistakes. कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। हवाई महल मत बनाओ। Don't build castles in the air. हवाई महल, हम जनरली बहुत सारे सपने देखते हैं तो शायद ही पूरे हो सकते हैं, तभी आप कहते हो हवाई महल मत बनाओ, उसे कहते हैं don't build castle, don't build castles in the air. महल को कहेंगे कासल, और इसकी Pronunciation है कासल एंड नॉट कैसल। मुझे इस नंबर पर कॉल ना करें। Don't call me on this number. खुद को दूसरों के लिए मत बदलो। Don't change yourself to others. जब तक मैं आपको फोन नहीं करता तब तक मत आना। Don't come unless I phone you. या ये भी कह सकते हैं don't come until I phone you. अब दोनों वर्ड्स भी यूज कर सकते हो। नेक्स्ट शॉर्ट फ्रेज है कीप योर। कीप योर. अपनी आवाज नीचे रखो। Keep your voice down. अपने कमरे को साफ रखो। Keep your room clean. अपने जूते बाहर रखो। Keep your shoes out. मुझे भी सूचित करते रहो। Keep me in the loop. ये एक बहुत ही स्मार्ट फ्रेज है, keep me in the loop, और ये जनरली ईमेल्स में यूज होता है, मतलब मुझे इंफॉर्मेशन देते रहो। कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। मुझे सारी खबर देते रहो। Keep me updated. ये सिमिलर है पिछले फ्रेज से, keep me in the loop, keep me updated. सब कुछ तैयार रखो। Keep everything ready. मेरे घर का ध्यान रखना। आप कहीं बाहर जा रहे हो, किसी पड़ोसी से कह रहे हो मेरे घर का ध्यान रखना। Keep your eyes on my house. अपनी सलाह अपने पास रखो। मुझे तुम्हारी सलाह की कोई जरूरत नहीं, अपनी सलाह अपने पास रखो। इसे English में कैसे कहेंगे? Keep your advice up to you. Keep your advice up to you. तो दोस्तों ये थे कुछ शॉर्ट फ्रेजेस जो आप इमीडिएटली अपनी कॉन्वर्सेशन में यूज कर सकते हो और English बोलने में काफी स्मार्ट साउंड कर सकते हो। मैं आपसे जल्द मिलूंगा एक और नए English लेसन में। तब तक यहां पर कुछ वीडियोस है, उन्हें भी जरूर देखिए आपकी English इंप्रूव करने के लिए। Keep learning English, keep practicing English and take care.